नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम आपको समझाएँगे 11 मेडिसिन में लेता था, चार महीने के अंदर वो चार ये 11 मेडिसिन का जो छूट गया। वो मेरे डायबिटीज के लिए, हाइपरटेंशन के लिए, ट्राइग्लिसराइड्स के लिए, किडनी स्टोन के लिए 12 साल तक 11 गोली खाया था, ठीक है। फिर बाद में मैंने लाइफस्टाइल चेंज करके चार महीने के अंदर मेरा हेल्थ इंप्रूव किया। अभी इसमें क्या पाँच दस चीज क्या क्या देखने का, वेट देखने का है, एज पर हाइट होना चाहिए, waist size half of the height in inches होना चाहिए, ब्लड प्रेशर बिलो 120 बाई 80 होना चाहिए, फास्टिंग इंसुलिन है बहुत जरूरी चेक है, ये बहुत लोग नहीं करवाते हैं, ये इसका वैल्यू थ्री टू फाइव होना चाहिए, फास्टिंग शुगर बिलो 99 होना चाहिए, A one C three months average है शुगर के लिए 5.6 परसेंट होना चाहिए, D vitamin above 50, B twelve above 500 होना चाहिए, इंसुलिन रेसिस्टेंस ये, ये कैलकुलेशन है, ये सिर्फ ये पाँच ही ब्लड टेस्ट है, ये बिलो 1.5 होना चाहिए। नंबर ऑफ डेली मेडिकेशन, हम लोग कोई गोली नहीं खाना चाहिए, बिना गोली चलना चाहिए। ये 10 में अगर 10 आप ठीक है तो मतलब 100% मार्क्स है। तो मेरे को जनवरी 2014 में मेरा ओवर वेट है 69 के जी, वेस्ट साइज ज़्यादा है, ब्लड प्रेशर ज़्यादा है 130 90 है, फास्टिंग शुगर ज़्यादा है 145, three A one C seven point eight percent with medicine था, डी विटामिन कम है 23, B twelve two nought two, insulin resistance one point eight, ग्यारह गोली खाता था। इसके वजह से मेरे को बहुत ही तकलीफ होता था। मैं चार महीने के अंदर मैंने लाइफस्टाइल चेंज करके ये पूरा टैबलेट्स छूट गया। लास्ट एट एंड हाफ ईयर से मैंने गोली भी नहीं खाया। तो ये सब के लिए मुमकिन है क्या? ये अगर मेरे को हुआ सबको ऐसा हो सकता है क्या? इसके लिए क्या जरूरत है? जरूरी है अच्छा नॉलेज, करेक्ट नॉलेज चाहिए और डिसिप्लिन चाहिए। जो नॉलेज सीखा हमने फॉलो करना चाहिए। अब देखिए लाइफस्टाइल डिसीजेस का मतलब क्या होता है कि देखिए पेड़ के पेड़ में रूट्स वेरी इंपॉर्टेंट है, बाद में मेन ये ट्रंक है, बाद में लीव्स एंड ब्रांचेस है। लाइफस्टाइल डिजीजेस का मतलब क्या होता है? Fatty liver, obesity, cardiovascular diseases, PCO, diabetes, hypertension, thyroid etcetera, branches जैसा है। हम लोग इसके ऊपर हैंडल कर रहे हैं। उसका एक्चुअल रूट कॉजेस क्या है? डिफिशिएंट, टॉक्सिसिटी। टॉक्सिसिटी मतलब जो हमें बॉडी में जरूरत नहीं वो हम बॉडी में डाल रहे हैं और बॉडी के अंदर से वो नहीं निकाल रहे हैं, इसलिए बॉडी में टॉक्सिन्स है। डिफिशियंसी, जो हमें चाहिए वो हमें नहीं दे रहे। जैसा आपको, हमको कॉफी, अच्छा कॉफी बनाना है, उसके लिए क्या चाहिए आपको? दूध चाहिए, अच्छा कॉफी पाउडर चाहिए और शुगर चाहिए। अगर इसमें अगर उसका अलावा अगर मिर्ची पाउडर डाल दिया आपने या आपने साल्ट डाल दिया तो कॉफी अच्छा नहीं बनेगा। मतलब जो साल्ट और मिर्ची पाउडर टॉक्सिसिटी है, वो जरूरत ही नहीं है। डिफिशियंसी का मतलब क्या है? जितना अच्छा क्वालिटी चाहिए, जितना क्वांटिटी चाहिए, अच्छा आपको स्ट्रॉन्ग कॉफी चाहिए, आपको दो चम्मच कॉफ़ी पाउडर डालना। अगर अब आपने आधी चम्मच डाला है तो उससे काफ़ी अच्छा नहीं बनता, उसको डिफिशियंसी बोलती है। डिफिशियंसी मतलब जो चाहिए वो नहीं है। सेडेंट्री लाइफ मतलब एक्सरसाइज नहीं करने का है, क्रॉनिक स्ट्रेस है, स्ट्रेस की वजह से क्या होता है रात को नींद नहीं आता, ये सब मेजर प्रॉब्लम्स है। अगर इस पर अलग अलग देखते रहे, फ्रीक्वेंट ईटिंग मतलब हम लोग को क्या है कि ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, उसके अलावा दो तीन बार स्नैक्स खाते हैं लोग और कॉफ़ी टी पीते हैं। सवेरे से छः बजे लेकर रात को नौ बजे तक छः सात बार खाते रहते हैं। ये छः सात बार खाने से दस साल, पंद्रह साल, पाँच साल में कभी क्या होता है कि इंसुलिन रेसिस्टेंस होता है। इंसुलिन रेसिस्टेंस की वजह से आया सब प्रॉब्लम आ रहा है। और दूसरा क्या है, high refined carb, refined carb मतलब पॉलिश्ड थिंग्स, पैकेज थिंग्स, ये जो sweets, bakery items, cool drinks, ये सबसे क्या होता है कि हाई शुगर ही है। ये हाई शुगर की वजह से शुगर ज़्यादा बढ़ता है, कुछ ही दिन में पाँच दस साल में इंसुलिन रेसिस्टेंस होता है। एक्सरसाइज नहीं करने का है, स्ट्रेस होता है, लैक ऑफ स्लीप, अगर रात को नींद नहीं आता बराबर सात आठ घंटा, डिहाइड्रेशन, ये बहुत जरूरी है। जैसा मैंने बोला था टॉक्सिन्स बॉडी के अंदर है, टॉक्सिन्स निकालने के लिए कैसा जाता है, एक तो यूरिन के माध्यम से जाता है, दूसरा स्टूल्स के माध्यम माध्यम से जाता है। लोग है ना दिन में हमारा through urine and through the stools and sweat के माध्यम से मिनिमम दो लीटर, डेढ़ डेढ़ दो लीटर पानी अपने बॉडी से निकल जाता है। तो मिनिमम थ्री टू फोर लीटर्स पानी पीना बहुत जरूरी है। और पुअर गट हेल्थ का मतलब है लोग तो तीन चार बार खा रहे हैं, तीन चार बार काफ़ी टी पी रहे हैं, छः पाँच छः बार हो रहा है, बट वो टॉयलेट सिर्फ एक ही बार जाते हैं। एक बार जाने से गट क्लियर नहीं होता है, दो बार जाना पड़ता है। स्टिमुलेंट्स का मतलब क्या होता है, कॉफ़ी, टी, अल्कोहल, टोबैको वगैरह, इसे करने से टॉक्सिन्स हो जाता है। और दूसरा क्या है, D vitamin and B twelve vitamin, इसका आजकल बहुत लोग के डिफिशियंसी है। रिफाइंड ऑयल, ये जो रिफाइंड ऑयल मिलता है हमको पचास one hundred twenty one hundred thirty rupees में, वो ऑयल यूज़ करने से भी बहुत सारा प्रॉब्लम आता है हेल्थ के अंदर। और salt, free flowing white salt use नहीं करना चाहिए। अब देखिए जब भी इंसुलिन रेसिस्टेंस होता है उसके वजह से देखिए पूरा ये डायबिटीज है, हार्ट प्रॉब्लम है, dementia, stroke, high blood pressure सब हो जाता है। अब इसके लिए क्या चाहिए, फास्टिंग शुगर चेक करना जरूरी है, ए वन सी, ये थ्री मंथ्स एवरेज है, ये बहुत जरूरी है। लोग क्या कर समझते हैं कि अगर शुगर 99 के कम है फास्टिंग शुगर, या पीपी शुगर 120 के नीचे है, रैंडम शुगर बिलो 200 है, वो समझते बढ़िया है। इवन डॉक्टर लोग भी यही समझते हैं। A one C, H B A one C three months average below five point six percent रहने से नॉन डायबिटिक है, बट ये दोनों रहने से काफ़ी नहीं है। ये फास्टिंग इंसुलिन एक टेस्ट बहुत जरूरी है। आज ये ये particular fasting insulin test doctors recommend नहीं करता है। और जो भी हम लोग ये जो मेडिकल हेल्थ चेकअप कराते हैं, कॉम्प्रिहेंसिव हेल्थ चेकअप, दो हज़ार तीन हज़ार रुपये दे के भी उसमें भी ये टेस्ट नहीं होता है, क्योंकि ये टेस्ट बहुत ज़रूरी है। ये क्या होता है कि होमा इंसुलिन रेसिस्टेंस का मतलब होता है फास्टिंग शुगर का, फास्टिंग शुगर का जो वैल्यू है multiplied by fasting insulin divide by four naught five, ये बिलो 1.5 होना चाहिए। जब 1.5 के बिलो होता है तो इंसुलिन सेंसिटिव है, उससे कोई हेल्थ प्रॉब्लम नहीं आता। अगर बढ़ने से आता है, ये माइल्ड इंसुलिन रेजिस्टेंस का 1.5 टू तीन तक, तीन से पाँच तो मीडियम है, अबोव फाइव सीवियर इंसुलिन रेजिस्टेंस है। अब ये देखिए, ये पर्सन है, ये 81 इयर्स, 81 केजी वेट है बंदे का है, 22 इयर्स है। इसका शुगर देखिए, फास्टिंग शुगर 92, बहुत बढ़िया है। H B A one C five point five, but ये वेट ओवर वेट है, 22 इयर्स में इतना ओवर वेट किस लिए है? Because ये इंसुलिन है, ये 24.49 है, वो होना चाहिए थ्री टू फाइव होना चाहिए। वो दूसरा लैब भी इसका रेंज गलत देता है, थ्री टू ट्वेंटी फाइव तक देता है, वो गलत है। ये देखिए ग्लूकोज जो है ना, ग्लूकोज जो testing H B A one C जैसा ऊपर में ये जो है, ये जो पानी के अंदर जो बर्फ होता है वो इंसुलिन, जो नीचे वाला इंसुलिन जैसा है, आइसबर्ग बोलते हैं ना, ये टाइटैनिक भी इसी में डैश होके मर गया था, I mean डूब गया था। और ये देखिए, ये जो there are five issues are there, जैसा क्या है, increased waist circumference, belly fat, अगर बेली फैट है किसी को, हाई ट्राइग्लिसराइड्स है, एलिवेटेड ब्लड प्रेशर है, हाई ब्लड शुगर है। ब्लड शुगर का जरूरी नहीं है, ब्लड शुगर रहने से ये सब होता है, ये ब्लड शुगर का बिना भी होता है। लो एच डी एल, ये पांचों में अगर तीन है, इसका मतलब है मेटाबॉलिक सिंड्रोम है, मतलब वो इंसुलिन रेजिस्टेंस कंफर्म है, उसको हार्ट प्रॉब्लम आ सकता है। ये दो तीन टेस्ट है, fasting blood glucose, H B A one C, insulin test, तीनों मिलकर हजार रुपए के अंदर होता है। ये, ये तीन टेस्ट करने से हमारा हेल्थ का पूरा आ, हम लोग जान सकते हैं। अब देखिए ये जो सब प्रॉब्लम को एक ही डेली शेड्यूल में हम लोग कैसा निकाल सकता है, ये जरा समझेंगे आज। स्टॉप ईटिंग, मतलब दिन में पाँच छह बार का, का, खाना पीना, breakfast, lunch, dinner, snacks, coffee, tea सब बंद करना चाहिए। और दूसरा क्या है, ये जो sugar, sweets, refined oil, package foods जो फैक्ट्री में बन के आता है, stimulants like alcohol, tea, coffee, cool drinks, ये सब, आइसक्रीम, ये सब बेकरी आइटम सब बंद करना चाहिए। और दूसरा क्या करना है, दिन में उत्तर सवेरे उठने से ही छह बजे से पहले उठना अच्छा है, सनराइज के पहले इमीडिएटली एक लीटर का पानी पीना चाहिए। एक लीटर पानी पी के, अगर आदत नहीं है, आदत लगाना तीन चार दिन के अंदर। एक लीटर पानी पीने के बाद अपना माइंड स्टमक के ऊपर रख के घर पे पाँच दस मिनट इधर उधर वॉक करके जब अर्जेंट लगता है वो टॉयलेट जाना चाहिए। टॉयलेट होने के बाद एक घंटा वॉकिंग के लिए चले जाना चाहिए। वॉकिंग के बाद घर में आके पाँच दस मिनट रेस्ट करके दोबारा एक लीटर पानी पी के फिर दोबारा बावल मूवमेंट टॉयलेट जाना चाहिए। जब दो बार टॉयलेट हो जाता है मॉर्निंग, दो बार अलग अलग टाइम पे एक एक लीटर, उसके बाद में एक डेढ़ घंटा के बाद एक लीटर, दो लीटर पानी पीने से अच्छा हाइड्रेशन और गट भी अच्छा रहता है।
और बाद में क्या करना चाहिए, eat twice in a day, दिन में सिर्फ दो ही बार खाने का है। कब खाना है, क्या खाना है, कितना खाना है, आपकी मर्जी है। जब भूख अच्छा लगता है वो टाइम पे खाना चाहिए। जैसा आपका ऑफिस का टाइम के हिसाब से आप टाइम निकालिए, आप डिसाइड कर लीजिए, ट्राई कर लीजिए। दूसरा, दोनों को बिल के मील्स के बीच में कुछ भी नहीं करना चाहिए, nothing in between two meals except पानी को छोड़ के कुछ भी नहीं चाहिए। क्योंकि समझ लीजिए पानी छोड़ के कुछ भी हमने खा लिया उसको डाइजेस्ट होना पड़ता है, डाइजेस्ट होकर शुगर आएगा, शुगर आने से इंसुलिन बढ़ेगा, इंसुलिन रेसिस्टेंस होता है, प्रॉब्लम वहीं से शुरू हुआ। तो इसलिए वो बंद करना चाहिए। अगर अच्छा किसी को हेल्थ चाहिए, ये दो खाने, दो टाइम खाना खाने का है, उसमें एक टाइम अनकुक्ड फूड खाना चाहिए। वो देखते हैं अभी क्या है, बाद में देखते हैं। Other than water anything else is food, समझ लीजिए। अभी पानी पीने का तरीका क्या है, 20 मिनट अगर पानी पी लिया 20 मिनट तक खाने के लिए नहीं बैठना चाहिए, खाते वक्त पानी नहीं पीना चाहिए, खाने के बाद 2 घंटे तक पानी नहीं पीना चाहिए। अगर कुछ प्रॉब्लम है तो एक दो बूंद पी सकता है, मतलब एक दो गल्प पी सकता है। और दूसरा क्या है, 14 से 16 घंटा तक फास्टिंग करना चाहिए रात को। मतलब कैसे है, अगर पिछले का दिन, पिछले दिन अगर हमने खाना 7 बजे खाया, दूसरा दिन एटलीस्ट 10-11 बजे तक नहीं खाना चाहिए। उससे क्या होता है, 14 घंटा या 16 घंटा का फास्टिंग रहने से इंसुलिन सेंसिटिविटी बढ़ता है, हेल्थ बहुत इंप्रूव होता है। और दूसरा क्या है, फर्स्ट टाइम खाना खाने के बाद जो पहले बार, उसके बाद में 2 घंटे के बाद लेके शाम तक दूसरा खाना खाने से पहले 20 मिनट पहले तक 1 तो 2 लीटर पानी पीना चाहिए। लोग को कभी भी पूछो कितना पानी पीना, तो मैं बहुत पीता हूँ सर। आप क्या करना, बॉटल में रखिए, रात को 2 बॉटल में पानी रखिए, वो 2 बॉटल सवेरे मा-, खत्म हो जाता है, उसके बाद में 2 बॉटल भर लीजिए, साथ में रखिए, रात को सोने से पहले 2 लीटर खत्म होना चाहिए। और मैंने स्ट्रेस एंग्जाइटी को स्ट्रेस लर्न कीजिए, क्या करना है, how to manage the stress, yoga सीखिए, मेडिटेशन सीखिए, इनर इंजीनियरिंग एक प्रोग्राम है ईशा, ये सदगुरु ईशा का, आप वहाँ पे कर सकते हैं। 7 घंटा रात को सोना बहुत जरूरी है, 10 से 5 बजे तक सोना बहुत जरूरी है। और फास्टिंग वंस इन 15 दिन में, 15 दिन के ये 15 दिन में एक बार फास्टिंग करना बहुत जरूरी है। फास्टिंग कैसा कर सकता है, हनी लेमन वाटर ले सकते हो, कोकोनट वाटर ले सकते हो, या फ्रूट जूस ले सकते हो। और ये जो मैं हम लोग बता रहा था, ये जो 5 ब्लड टेस्ट तो हमने ऑलरेडी बात किया, फास्टिंग इंसुलिन टेस्ट मैं बोल रहा था, ये कभी भी नहीं कराता है, कराना बहुत जरूरी है। फास्टिंग शुगर करना चाहिए, लेवल्स बताया है, A one C five point six, D vitamin, D vitamin का रेंज में लैब वाला देता है 30 से 100 तक अच्छा है करके, बट अबव 50 होना जरूरी है। डी विटामिन भी अबव 500 होना जरूरी है, आप देख लीजिए। हाइट टू वेट रेशियो, आपको हाइट के हिसाब से वेट होना चाहिए। हाइट टू वेस्ट रेशियो, जो भी जितना भी आपका हाइट है उसका आधा हाइट होना चाहिए इन इंचेस पे। ब्लड प्रेशर 120 बाई 80 के नीचे होना चाहिए। एक्चुअली अच्छा है 90 टू 60 से लेके 120 80 तक ठीक रहेगा। होमा इंसुलिन रेसिस्टेंस अभी हमने बात किया, it should be below 1.5। अब देखिए खाना का क्या खाना है। देखिए खाना में जो घर का जो भी खाना बनाता है आराम से खा लो। You can use ghee. Lot of people think that ghee will give you problem, not at all friends. Use ghee, you can use cold pressed coconut oil, sesame oil, groundnut oil. अच्छा सा घी यूज कीजिए। You can use curds, you can make sabzi, you can have some chapatis, preferably multigrain chapati बना लीजिए। और दूसरा सेकंड टाइम जो मील बता रहा था आपको मैंने, स्प्राउट्स खा लो, ये then soaked groundnut, soaked बादाम, coconut, dates, then seasonal fruit जो भी मिलता है लोकल फ्रूट्स ले लीजिए, सोक्ड चिया सीड्स, सोक्ड ये ले लीजिए आप, सीसमी सीड्स ले सकते हो या पंपकिन सीड्स ले सकते हो। और किसी को अगर डायबिटीज है, ऑलरेडी उनको पास डायबिटीज है, they are taking medicine and H B A one C seven eight है, उन लोग को क्या करना चाहिए, सिर्फ दो बार खा लो, डॉक्टर्स को, डॉक्टर्स को पूछ के दो बार जब खाते हो तो no rice no chapati, you can have ना नो कार्बोहाइड्रेट फूड, जैसा you can have some egg, egg fries ले सकते हो, चीज फ्राइड चीज ले सकते हो, you can take some salads, all sorts of salads, soaked groundnut, soaked बादाम ले सकते हो, कोकोनट चटनी, कोकोनट ले सकते हो, कुछ सब्जी जो भी सब्जी आप बनाओ अच्छे से बनाओ, घी में घी से बनाओ या कोकोनट ऑयल से बनाओ, वो खा सकते हैं। ये इसके वजह से क्या होता है कि आपका हाइड्रेशन अच्छा हो गया, आपका एलिमिनेशन अच्छा हो गया, एक्सरसाइज हो गया, और स्ट्रेस का नहीं है, अच्छा नींद आ रहा है आपको, आपको कोई टॉक्सिन्स नहीं ले रहे हो, फालतू चीज नहीं खा रहे हो, अच्छा न्यूट्रिशियस फूड खा रहे हो। तीन चार महीने के अंदर आपका जो भी हेल्थ प्रॉब्लम है लाइक मोटापा, प्री डायबिटीज, ब्लड प्रेशर सब निकल जाता है। Friends, these are few people who have benefited. इन लोग का हमारा जो Wellness Secrets का ग्रुप में ज्वाइन किया, डेली शेड्यूल फॉलो करके उनका ब्लड प्रेशर चले गया, वेट कम हो गया इन लोग को, और शुगर भी कम हो गया। मेरा my name is Gangeshwar Rao. I am not a doctor friends. I am last eight and half years I am helping people free of cost. People can join in my group. If you like this video, you subscribe to my channel and then share to people, and you can join my WhatsApp group. You can call on my this WhatsApp number 9840852996. Thank you very much friends. You have to take आपका हेल्थ आपका हाथ पे ले लीजिए, टाइम स्पेंड कीजिए, सीखिए एंड डिसिप्लिन के साथ रहिए। My good wishes for you to a healthy life span. Thank you very much.